Hello everyone, welcome back to your channel useful tips. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस गुणकारी अनाज के फ़ायदों के बारे में, जिसे कि रागी, मंडुआ, koda, nachni, finger millet, Indian millet और इसके अलावा भी कई और नामों से जाना जाता है। हालांकि भारत रागी का सर्वोच्च उत्पादक है और वैश्विक उत्पादन का लगभग 37 परसेंट योगदान देता है, लेकिन फिर भी बहुत कम लोग रागी के health benefits और इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू के बारे में जानते हैं। रागी के क्या-क्या health benefits हैं, इसे जानने से पहले थोड़ा सा हम रागी के बारे में जान लेते हैं। रागी मूल रूप से इथोपिया के उच्च इलाकों का पौधा है और ये अफ्रीका और एशिया के जो सूखे क्षेत्र होते हैं उसमें उगाया जाता है। भारत में रागी 4000 वर्ष पूर्व लाया गया था और अब इंडिया में कर्नाटक राज्य में रागी का सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है और इसके बाद तमिलनाडु, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और उत्तराखंड में भी इसका अत्यधिक उत्पादन किया जाता है। ये एक ऐसा अनाज है जिसे कि काफ़ी लंबे समय तक स्टोर करने के लिए भी किसी भी कीटनाशक दवाई का उपयोग नहीं किया जाता है। रागी एक ऐसा अनाज है जो आपको बहुत सारे ऑप्शन देता है अलग-अलग तरह के डिशेस बनाने के लिए। इससे आप रोटी, बिस्किट, डोसा, हलवा, लड्डू और इसके अलावा भी कई और तरह के डिशेस बना सकते हैं। रागी सुपर फूड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये सबसे अधिक पोषक तत्वों से भरपूर अनाजों में से एक है। सबसे पहले तो ये ग्लूटेन फ्री है, तो जिन लोगों को ग्लूटेन एलर्जी है उनके लिए एक ही बेस्ट चॉइस है अपनी रेगुलर डाइट में ऐड करने के लिए। रागी में calcium, iron, potassium, phosphorus, protein, magnesium, vitamin B one, B two, B three और कई अन्य पोषक तत्वों की उचित मात्रा पाई जाती है। अगर कैल्शियम जैसे पोषक तत्वों की बात करें तो किसी भी अन्य अनाज को हम रागी से कंपेयर नहीं कर सकते हैं क्योंकि रागी में सबसे अधिक कैल्शियम पाया जाता है। इसलिए बढ़ते हुए बच्चों को कैल्शियम की गोलियां देने से बेहतर है कि उनकी रेगुलर डाइट में रागी को ऐड किया जाए। इसलिए रागी को रोज़ाना आहार में उपयोग करने से कैल्शियम की कमी को आसानी से दूर किया जा सकता है। जो लोग डायबिटिक हैं उनके लिए गेहूं और चावल लेने के बजाय रागी लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि रागी में फाइटोकेमिकल्स पाए जाते हैं जो कि हमारी पाचन क्रिया को धीमा कर देते हैं और ये स्पेशली मधुमेह में हमारे ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। रागी में फ़ैट की मात्रा बहुत कम होती है और जो फैट इसमें पाया जाता है अनसैचुरेटेड फैट होता है। साथ ही इसमें ट्रिप्टोफैन नामक एमिनो एसिड होता है जो कि हमारी भूख को कम कर देता है। तो जो लोग अपना वेट कम या फिर मेंटेन करना चाहते हैं उनको अपनी डाइट में रागी को ज़रूर ऐड करना चाहिए। रागी में डाइटरी फाइबर भी पाया जाता है जिससे इसे लेने पर हमें दिन भर फुलनेस की फीलिंग रहती है। इसलिए मॉर्निंग टाइम पे रागी को लेना सबसे बेहतर माना जाता है। रागी नेचुरल आयरन का भी एक रिच सोर्स है, तो जो लोग एनीमिक हैं या जिनका हीमोग्लोबिन का लेवल कम रहता है उन्हें तो रागी अपनी रेगुलर डाइट में ज़रूर ऐड करना चाहिए। लेकिन क्योंकि विटामिन सी आयरन के अवशोषण में मदद करने के लिए जाना जाता है, तो लो एच बी लेवल या एनीमिक जैसी कंडीशन में अगर आप रागी को अंकुरित करके खाएंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा।
क्योंकि अंकुरित होने से विटामिन सी का लेवल बढ़ जाता है और खून में आयरन का अधिक एब्जॉर्प्शन हो पाता है। रागी के बेनिफिट्स हमारे ब्रेन के लिए भी हैं, क्योंकि इसमें एमिनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट की पर्याप्त मात्रा होती है। तो ये चीज़ें हमारे शरीर को तो आराम देती है, लेकिन अगर आपको चिंता, अनिद्रा, सिरदर्द, अवसाद जैसी प्रॉब्लम्स हैं तो इनके लिए भी ये बहुत अच्छी रेमेडी है। हरे रंग के रागी को liver disorder, blood pressure, heart weakness और अस्थमा जैसी कंडीशन में लेने की सलाह दी जाती है। साथ ही जो ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली मदर्स हैं, अगर उनमें मिल्क प्रोडक्शन कम हो रहा है तो ग्रीन रागी लेने पर दूध तो पूरा बनता ही है, साथ ही दूध में ज़रूरी कैल्शियम आयरन को भी ये पूरा करता है। रागी में कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन की तो उचित मात्रा होती है, साथ ही इसमें एमिनो एसिड, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं। और ये सब चीज़ें जो छोटे बच्चे हैं उनके प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। इसलिए जब बच्चे छः महीने के हो जाते हैं उनके आहार में रागी को ज़रूर ऐड करें। लेकिन जब फर्स्ट टाइम आप रागी को बच्चे को दे रहे हो तो उसकी एक लिमिटेड क्वांटिटी ही उसको दें। रागी के बेनिफिट्स हमारी स्किन के लिए भी हैं। इससे स्किन से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं जैसे रिंकल्स का आ जाना, पिंपल्स होना, इन सब चीज़ों को ये कम करता है और हमारी स्किन को स्वस्थ बनाकर रखता है। आप चाहे तो रागी का फेस पैक बनाकर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब आप जान गए होंगे कि रागी को क्यों सुपर फूड कहा जाता है। लेकिन रागी का हाई कंजप्शन नहीं करना है, वरना इससे शरीर में ऑक्सैलिक एसिड की मात्रा बढ़ सकती है। तो जिन लोगों को किडनी स्टोन या फिर यूरिनरी इशू होता है उन्हें रागी लेने की सलाह नहीं दी जाती है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही अपने वैल्यूबल कमेंट्स भी ज़रूर शेयर करें। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीक फिर किसी नई यूज़फुल वीडियो के साथ। Till then bye bye and thank you for watching.